Hello everyone, welcome to my channel. So here is a BHU Biochemistry 2016 solved paper part 2. So let's start question 51. Competitive inhibitor of thymidylate synthase is, जो ये एंजाइम है थाइमिडाइलेट सिंथेज टीएस, ये एंजाइम काम क्या करता है, जो डीऑक्सीथाइमिडाइलेट है, सॉरी डीऑक्सी यूरिडीन, डीऑक्सीयूरिडीन मोनोफॉस्फेट, डीऑक्सीयूरिडीन मोनोफॉस्फेट को एंजाइम कन्वर्ट करता है डीऑक्सी थाइमिडाइलेट मोनोफॉस्फेट के अंदर। सो, ऐसे केस में क्या होता है कि जो यूरिडीन है वो थाइमिडीन में चेंज हो जाती है, यानी नए न्यूक्लियोटाइड्स बन जाते हैं सेल के पास। लेकिन अगर फाइव फ्लोरोयूरेसिल इस एंजाइम को इनिबिट कर दे तो ऐसे केस में डीयूएमपी यानी डीऑक्सी यूरिडीन मोनोफॉस्फेट का लेवल सेल्स के अंदर बढ़ जाता है, जो सेल को डैमेज कर सकता है। तो जो कॉम्पिटिटिव इनिबिटर है थाइमिडाइलेट सिंथेज का वो क्या है, five fluorouracil. Then moving to question next 52, which of the following enzymes is active in its phosphorylated form? So muscle और लीवर के अंदर जनरली ग्लाइकोजिनोलाइसिस होता है और वहां पर एक एंजाइम पाया जाता है ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज। ये ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज एंजाइम है, जनरली ये मसल के अंदर एपिनेफ्रिन जो हार्मोन्स है वो इसको एक्टिवेट करता है, यानी इसको फॉस्फोराइलेट करता है, काइनेज एंजाइम को एक्टिवेट करता है और काइनेज एंजाइम इस ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज को एक्टिव, एक्टिव करेगा, ठीक है। और ये फॉस्फोराइलेशन से एक्टिव होता है एंजाइम और स्पेशली, ग्लाइकोजिनोलाइसिस के अंदर ये वर्क करेगा। Then moving to next, the heteropolysaccharide in which uronic acid is not present is.
तो यूरोनिक एसिड है वो जनरली कॉन्ड्रियोटिन सल्फेट के अंदर भी प्रेजेंट होता है, हेपेरिन्स के भी अंदर प्रेजेंट होता है, डर्मेटन सल्फेट के अंदर भी प्रेजेंट होता है, लेकिन यूरोनिक एसिड केराटिन सल्फेट के अंदर प्रेजेंट नहीं होता है। So here the correct option must be 1. Then moving to question next 54. Molecular weight of protein can be determined using. So जो प्रोटीन का मॉलिक्यूलर वेट है उसको डिटरमाइन करने के लिए S D S PAGE use किया जाता है। ये एक टेक्निक है, sodium dodecyl sulphate polyacrylamide gel electrophoresis. इससे आप प्रोटीन का मॉलिक्यूलर वेट है वो डिटरमाइन कर सकते हैं। Then moving to next, which of the following glucose transporters is present in testis? तो यहाँ पर जो ग्लूट 1 है, 2, 5 है, 3, 7, ये जो ग्लूट हैं वो टेस्टिस के अंदर जनरली प्रेजेंट नहीं होते हैं। टेस्टिस के अंदर ग्लूट 8 पाया जाता है। अब ग्लूट होता क्या है? जैसे सपोज किसी सेल को ग्लूकोज लेना है तो उसकी मेम्ब्रेन में कुछ चैनल लगे रहते हैं और इन चैनल के ज़रिए सेल अंदर ग्लूकोज लेती है और इन चैनल को ही ग्लूकोज यूटिलाइजेशन चैनल कहते हैं। यानी ग्लूट 1, 2, 3 अलग-अलग होते हैं। जैसे आरबीसी है तो वो वहाँ पर अलग तरीके का ग्लूट होता है, जैसे ग्लूट 3, इसी तरीके से जैसे ब्रेन में अलग तरीके का ग्लूट होता है, ठीक है। So moving to next, which of the following enzymes is not required for pyruvate dehydrogenase? ये, अ, थोड़ा बिग एंजाइम है और इसको काम करने के लिए 5 कोफैक्टर की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि एंजाइम आपको पता है अकेला काम नहीं कर सकता। उसको काम करने के लिए जनरली या तो कोफैक्टर या फिर कुछ को एंजाइम्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो थायमिन पायरोफॉस्फेट है टीपीपी, वो भी इसके साथ मिलकर काम करता है। एनएडीपी, अ, सॉरी एनएडी है, एनएडी भी इसके साथ मिलकर काम करता है। एफएडी, सॉरी एनएडी इसके साथ मिलकर काम नहीं करता है और एफएडी भी इसके साथ काम करता है। लाइपोइक एसिड है वो भी इसके साथ मिलकर काम करता है, बट एनएडीपीएच यहाँ पर काम नहीं करेगा। Then moving to question next 57, glycogen storage disease type O occur due to deficiency of. जो इस तरीके का डिजीज है ग्लाइकोजन स्टोरेज डिजीज, ये ग्लाइकोजन सिंथेज की डेफिशिएंसी से होता है। Okay, then moving to next, pentoses in the human body are obtain from. जो पेंटोजेज हैं यानी पेंटोज शुगर हैं, राइबुलोज है, इस तरीके के जो शुगर हैं वो जनरली बॉडी के अंदर एक एच एम पी पाथवे चलता है, हेक्सोज मोनोफॉस्फेट पाथवे। इस पाथवे में फाइव कार्बन शुगर बनती हैं और इसी पाथवे से five carbon sugar human body uptake करती है। So moving to next, best biomarker for thyroid disorders is. तो बेस्ट बायोमार्कर्स कौन होगा? T S S, thyroid stimulating hormone. Thyroid stimulating hormones का लेवल चेक करते हैं ब्लड स्ट्रीम के अंदर। Then moving to question next 60, all of the following parameters are elevated in chronic renal failure except. तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है ऑप्शंस इसके सही नहीं रखे गए हैं क्योंकि क्रोनिक रीनल फेलर में यूरिया भी होता है एंड सोडियम भी एंड पोटासियम एंड फॉस्फोरस भी एलिवेटेड अमाउंट्स में पाया जाता है। सो, यहाँ पर कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है। Then moving to next 61, deficiency of pantothenic acid lead to. तो पेंटोथेनिक एसिड की डेफिशिएंसी से जनरली बर्निंग फिट सिंड्रोम हो जाता है। और बर्निंग फिट सिंड्रोम का कैरेक्टर क्या है? जो फिट है यानी जो पैर है उसके अंदर ऐसे लगता है जैसे कुछ आग जल रही हो, इस तरीके का पेन होता है उसमें। एक इस तरीके का सेंसेशन है कि जैसे जनरली पैर में बहुत सारी चिंटी हैं जो आंट हैं वो घूम रही हूँ, इस तरीके से फील होता है। और ये जो बर्निंग फिट सिंड्रोम है जनरली 50 साल से जो ऊपर के पीपल्स हैं उनके अंदर इस तरीके की कंडीशन जनरली पाई जाती है। Then moving to next, gastrectomized patient is likely to suffer from deficiency of. तो जनरली इस तरीके के जो पेशेंट होते हैं उनके अंदर विटामिन जो बी ट्वेल्व है उसकी डेफिशिएंसी हो जाती है। Then moving to next 63, active forms of vitamin D is calcitriols है वो इसका एक्टिव फॉर्म्स होता है। Then moving to question next 64, consumption of raw eggs यानी जो कच्चे अंडे उनकी बात हो रही है, कोज डेफिशिएंसी ऑफ। तो जनरली जो कच्चे अंडे होते हैं उनमें क्या होता है कि एक प्रोटीन होता है एल्ब्यूमिन प्रोटीन।
ये एल्ब्यूमिन प्रोटीन है वो जनरली बॉडी के अंदर बायोटीन एक कोफैक्टर होता है उससे बाइंड कर जाती है, जिसकी वजह से बॉडी में कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन नहीं होंगी, क्योंकि ये बायोटीन एल्ब्यूमिन है वो एफिशिएंसी रखता है किसके साथ, बायोटीन के साथ। और बायोटीन क्या काम करता है, बॉडी की जो कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन है उनमें पार्टिसिपेट करता है। तो कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन नहीं होंगी। क्यों नहीं होंगी? क्योंकि बॉडी में बायोटीन की कमी हो जाएगी। सो ये the correct option for. Then moving to next, overlapping DNA segments are repeatedly clone in. तो जो ओवरलैपिंग डीएनए सेगमेंट्स हैं वो क्रोमोसोमल वर्किंग के अंदर क्लोन किए जाते हैं। Then next, what percentage of human genome encodes proteins. देखिए ह्यूमन जीनोम काफ़ी बड़ा है लेकिन पूरा कचरा है, उसमें सिर्फ जो एक्टिव पार्ट है वो एक से एक पॉइंट पाँच परसेंट ही है ओनली। बाकी अब इतना कचरा फायदा क्या है, मतलब कि बाकी जो इनएक्टिव है, इनएक्टिव का सबसे बड़ा फायदा होता है कि म्यूटेशन हो तो 99% एरिया में हो, ताकि वो किसी इसेंशियल जीन को इफेक्ट ना करें, ये सबसे बड़ा फायदा है। Then moving to next, so the 66 correct option is 1। Then moving to next 67, tyrosine residue are iona-, iodinated at which position in thyroxine. तो थायरोक्सिन हार्मोन है वो किससे बना होता है, टायरोसिन से बना होता है, ठीक है। एंड, uh, किस पोजीशन पे वो आयोनाइज्ड रहेगा, 3 एंड 5 पे। Then moving to question next 68, anticodon regions is found in. So anticodons regions generally tRNA के अंदर प्रेजेंट होता है। TSH is in, TSH hormone है, thyroid stimulating hormones, it's a glycoproteins. Then moving to next, reverse transcriptase is also known as. So reverse transcriptase एक ऐसा एंजाइम है जो क्या है, आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज। ओके, यानी ये आरएनए से क्या बनाता है, डीएनए का फॉर्मेशन करता है। Then moving to next 71, amanitins inhibits. ये एक मशरूम्स ड्रग है और जनरली ये एमआरएनए सिंथेसिस को इनिबिट करती है, क्योंकि जो इसका मेन टारगेट होता है वो क्या है, RNA polymerase. Then moving to next, nucleic acid show strongest absorption at wavelength. तो जो न्यूक्लिक एसिड है वो भी एक स्पेशल वेवलेंथ को ऑब्जर्व करता है, प्रोटीन भी एक स्पेशल वेवलेंथ को ऑब्जर्व करता है, जिसे हम ये पता कर सकते हैं कि भी सॉल्यूशन में न्यूक्लिक एसिड है या प्रोटीन है। सो, जो न्यूक्लिक एसिड है वो 260 नैनोमीटर की लाइट ऑब्जर्व करता है, लेकिन जो प्रोटीन है वो कितना करता है, 280 नैनोमीटर का लाइट प्रोटीन ऑब्जर्व करता है। दोनों याद रखिए, अल्टरनेट कई बार पूछे जाते हैं। 280 नैनोमीटर कौन करेगा, protein. Then moving to next, biological half life of catecholamines is. तो सबसे पहले तो कैटेकोलामिन्स होते क्या हैं? कैटेकोलामिन्स कुछ नहीं है, आपने कभी नाम सुने होंगे डोपामिन्स, ये न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं और कैटेकोल्स प्लस एमाइन से मिलकर बने होते हैं। और इनका काम क्या होता है, ये अपनी बॉडी को तैयार करते हैं, मतलब जैसे कहीं लड़ना हो, फाइट और फ्लाइट वाली जो सिचुएशन होती है उसके लिए अपनी बॉडी को रिस्पॉन्ड करते हैं। या फिर जैसे स्ट्रेस वाली कंडीशन है तो स्ट्रेस वाली कंडीशन में बॉडी में कैटेकोलामिन्स रिलीज होते हैं जिससे हमें स्ट्रेस कम होता है। तो इनकी जो हाफ लाइफ होती है वो 10 से 30 मिनट होती है, बस इतनी देर हम एक्टिव रहते हैं। जनरली हम किसी के साथ तो ऐसे कुछ लड़ाई करने की सोचते हैं, फिर थोड़ा शांत हो जाते हैं। स्ट्रेस भी जनरली हम ओवरकम 10 एंड 30 मिनट का एवरेज पीरियड होता है, हम खुद ही सोच लेते हैं कि हाँ चलो ठीक है, इस तरीके से करते हैं। सो कम हाफ लाइफ होती है। Then moving to next question number 74, Synacthen's test is use for the diagnosis of. Generally जो एडिसन डिजीज होता है उसके डायग्नोसिस के लिए इस टेस्ट को यूज किया जाता है। Then moving to next, human insulin gene is located on. तो ह्यूमन का जो इंसुलिन जीन है वो क्रोमोसोम 11 पर पाया जाता है। 11 क्रोमोसोम्स की जो शॉर्ट आर्म होती है उस शॉर्ट आर्म के ऊपर जनरली प्रेजेंट होता है, क्योंकि आपको पता है कि क्रोमोसोम्स की एक लॉन्ग आर्म होती है और एक क्या होती है, शॉर्ट आर्म होती है। Then moving to next question 76, insulin increases the activity of all of the following enzyme except. तो ये हार्मोन सेंसिटिव लाइपेज की एक्टिविटी को इंक्रीज नहीं कर सकता, बाकी की एक्टिविटी को ये क्या कर सकता है, इंक्रीज कर सकता है। Then moving to next 77, metachromatic leukodystrophy is due to deficiency of.
तो ये एक लाइसोसोम से रिलेटेड डिजीज है, एक इनहेरिटेड जेनेटिक डिसऑर्डर है। इसके अंदर जनरली है जो फैट एक्यूमुलेट हो जाती है और ऐसा एराइल सल्फेटेज एंजाइम की डेफिशिएंसी डेफिशिएंसी की वजह से होता है। So here the correct option is three. Then moving to next, which of the following anti cancer drugs is a purine analogue? तो प्यूरिन एनालॉग्स के अंदर जनरली जो सिक्स मर्केप्टोप्यूरिन है इसको यूज किया जाता है, यानी जैसे एक्यूट लिम्फोसाइटिक ल्यूकेमिया कैंसर है, क्रोनिक माइलोइड ल्यूकेमिया कैंसर है, इस तरीके के कैंसर को स्टॉप करने के लिए जो ड्रग्स यूज की जाती हैं वो क्या है, सिक्स मर्केप्टोप्यूरिन्स है, क्योंकि ये न्यूक्लियोटाइड को, न्यूक्लियोटाइड सिंथेसिस को इनहिबिट कर देते हैं। जब न्यूक्लियोटाइड ही नहीं बनेंगे तो सेल रेप्लिकेशन कैसे करेगी। So then moving to next question, which of the following is a tumour suppressor gene? याद रखिए ट्यूमर सप्रेसर जीन का मतलब क्या होता है, ऐसी जीन जो ट्यूमर बनने से रोकती हैं, यानी कैंसर को रोकने वाली जीन। ट्यूमर सप्रेसर जीन मतलब अगर ये जीन काम ना करें तो ट्यूमर हो जाएगा। तो आरबी प्रोटीन है वो ट्यूमर सप्रेसर जीन है, ठीक है। इसी तरीके से आपको पूछ सकते हैं एग्जाम में, पी फिफ्टी थ्री है, ये भी एक ट्यूमर सप्रेसर जीन है। ओके, अब यहाँ पर कई जीन और भी दिए, ई आर बी है, रास है, ये ओंकोजीन है, ये भी कैंसर को क्या कर सकती हैं, कोज कर सकती हैं। Okay, so here the correct option is RB protein. RB protein का पूरा नाम क्या है, retinoblastoma proteins. Then moving to next question 80, which of the following purine is present in tea? तो टी के अंदर जो प्यूरिन है वो कौन सा पाया जाता है, थ्री, वो sorry one three seven trimethyl xanthine है, ये प्रेजेंट होता है। सो थैंक यू फ्रेंड, बाकी का पार्ट हम पार्ट थर्ड के अंदर डिस्कस करते हैं।